तो IBC24 jansamvad Bundelkhand चैप्टर में अब बारी है एक ऐसे शख्स से मुलाकात करने की जिसने जनता के बीच रहकर उसके मुद्दों को उठाने और हल करने की ठानी है। राजनीति में अलग-अलग क्षेत्रों की पहचान बने कुछ नेताओं में से एक नाम है Harishankar Khatik जी का, जो इस वक्त मंच पर विद्यमान है। ये पूर्व मंत्री हैं, वर्तमान में विधायक हैं और भारतीय जनता पार्टी जिनकी सरकार मजबूती से प्रदेश में चल रही है, जिस पर कांग्रेस का ये बड़ा अब की बार का आकलन है और आत्मविश्वास से आकलन है कि अब की बार Bundelkhand में विभिन्न सीटों के ऊपर जो स्थिति रहने वाली है वो ऐतिहासिक होगी, कांग्रेस की जीत के तौर पर और बीजेपी की कम सीटें आने के तौर पर। यहीं से मैं शुरुआत करूंगा। आपके अपने क्षेत्र में बताएं आप, क्या स्थिति है भारतीय जनता पार्टी की, कितना काम वायदे आप कह रहे थे और कितना कर पाएं, क्योंकि ये बड़ा ही उथल-पुथल वाला पूरा बीच का सेशन रहा है। बीच में एक उपचुनाव हुए, दल बदल हुआ, पार्टी का तख्ता पलट करके जो सरकार बनी, इन सब के बीच में आपके वायदे क्या थे और क्या कर पाएं? बड़े कॉन्क्रीट से चार पांच काम अगर गिनाना चाहें। चालू है सर
हेलो, देखिए, सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि जो चुनाव के समय पे हम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता के रूप में अपनी विधानसभा हम लोगों
जी, थोड़ा ऑडियो प्रॉब्लम है, देखिए चेक करिए
अपनी विधान जो का पूरा पानी उत्तर प्रदेश में चला जाता है, उसका एक बूंद पानी किसानों को नहीं मिलता था।
हेलो जी,
उसके लिए हम लोगों ने जो लक्ष्य निर्धारित किया था कि हमारे क्षेत्र के लोगों को अपना पेट पालने के लिए दिल्ली, पंजाब, हरियाणा नहीं जाना पड़े, उसके लिए हम लोगों ने टीकमगढ़ जिले की धसा नदी पर बांध सुजारा बांध बनवाया। बांध सुजारा बांध जिसमें सत्रह सौ अड़सठ करोड़ रुपया सरकार का खर्च हुआ, उसमें एक सौ तिरासी गांव के किसानों को हम लोग पानी देने लगे हैं और एक सौ तिरासी गांव के किसानों को पचहत्तर हजार हेक्टेयर भूमि का हमने उनका किसानों को पानी मिलने लगा है। दूसरा, जहां अगर बात करें हम आपसे सड़कों की, तो सड़कों का जाल भी हमने अपने जतारा विधानसभा क्षेत्र में बिछवाने का काम किया। जो बड़ी बड़ी सड़कें थी हमने स्वीकृत कराई। अभी अभी सौभाग्य की बात है कि हमें इसी विधानसभा के बजट सत्र में एक सौ इकतालीस करोड़ उनसठ लाख की सड़कें हमें मिली हैं। जो हमारी सड़कें लगातार अब तो दो दो एक एक तीन तीन किलोमीटर के, क्योंकि उत्तर प्रदेश की लगा हुआ सीमा से लगा हुआ विधानसभा क्षेत्र है, तो उसके लिए जो एक एक दो दो किलोमीटर तीन किलोमीटर की जो सड़कें बची हैं, मात्र छोटी और दो, दो चार दस सड़कें, उसके लिए हम लोगों का पूरा प्रयास जारी है। बाकी हम लोगों ने पूरा काम कराया है। इसके साथ साथ महत्वपूर्ण ये है कि हमने अपने विधानसभा क्षेत्र में दो सीएम राइज स्कूल भी दिए। दूसरा, जतारा की धरती पर हमने एक शासकीय पॉलिटेक्निक भी दिया, जहां सिविल से, मैकेनिकल से, इलेक्ट्रिकल से, इलेक्ट्रॉनिक्स से बच्चे आज कंप्यूटर साइंस से वहां पढ़ करके सब इंजीनियर का डिप्लोमा प्राप्त कर रहे हैं। दूसरा महत्वपूर्ण चीज हम आपको बता दें कि सिंचाई के क्षेत्र के साथ साथ स्वास्थ्य क्षेत्र में भी हम लोगों ने काम किया। सिंचाई के क्षेत्र में एक लंबित परियोजना थी, हरपुरा सिंचाई परियोजना, जो जामनी नदी का पानी है, हमने Bundelkhand के जो चंदेली तालाब है हमने हम हमारे विधानसभा क्षेत्र के, उन चंदेली तालाबों में मोहनगढ़ और अचर्रा तक के तालाबों में फेस वन के माध्यम से जामनी, जामनी नदी का हमने पानी भिजवाने का काम किया। और फेज टू में उसका काम निरस्त हो गया था, तो उसको हमने अभी सैंक्शन करा लिया और उनचास करोड़ उनचास करोड़ निन्यानवे लाख अंठावन हजार करोड़ की हमने परियोजना हरपुरा सिंचाई परियोजना की फेज टू का हमने काम स्वीकृत कराया है।
ठीक है, आप आप इन सारे कामों को लेकर, आपकी जनता तो जानती है, लेकिन ये जो जनसंवाद है इसके मंच पर दो तीन सवाल, क्या आप इन कामों से संतुष्ट हैं कि जनता दोबारा से बीजेपी को मौका आपके इलाके में देगी?
जिस बिल्कुल टोटल संतुष्ट है, जनता संतुष्ट है हमारे विधानसभा क्षेत्र की, हमारे कार्यकर्ता लगातार मेहनत करते हैं, संगठन हमारा लगातार मेहनत कर रहा है। जो जनता की वायदे थे वो हमने पूरा करने का काम किया। और हमने स्वास्थ्य सुविधाओं के क्षेत्र में अगर आपको बता दें तो हमारा लिधौरा जो है,
तो आपके आपके कार्यकर्ताओं को लेकर आप कॉन्फिडेंट हैं?
हाँ, हमारे कार्यकर्ता लगातार मेहनत करते हैं कार्यकर्ताओं के, क्योंकि हम प्रदेश संगठन में प्रदेश के महामंत्री भी हैं, इस कारण से पूरे प्रदेश में भी हम जाते हैं। Madhya Pradesh का जो ट्राइबल है वो ट्राइबल भी पूरे Madhya Pradesh का देखते हैं।
लेकिन हरिशंकर साहब, मेरा सवाल मैं क्यों पूछ रहा हूं आपसे ये सब, ये सब पूछने के पीछे एक तीस मार्च का हमने एक वीडियो क्लिप देखा जिसमें आप सरयू में ले जाकर के अपने ही कार्यकर्ताओं को कस्में खिला रहे हैं। भाई ये क्या है? अगर आपको इतना कॉन्फिडेंस अपने काम पर है, इतनी मजबूत सरकार पर है, आपको अपने कार्यकर्ताओं समर्थकों पर भरोसा है, तो फिर उन्हें कस्में क्यों खिलानी पड़ रही हैं कि आप इधर उधर नहीं जाएंगे?
देख देखिए, वो आरोप जो आप बोल रहे हैं, हर जो चैनल ने हमसे पूछा उस चैनल हर हमेशा नकारा है। इसलिए नकारा है कि हम लोग अगर कस्में कराने के लिए नहीं गए थे, कोई कस्में कराने के लिए नहीं गए थे।
हम्म।
सब दो चार कार्यकर्ता हमारे साथी भाई हैं, वो हम लोगों के साथ में नहा रहे थे। नहाने के बाद जब सरजू मैया से हम लोग निकले तो हम लोग कहा, हे सरजू मैया, आपसे प्रार्थना है कि हमारे टीकमगढ़ जिले में मेडिकल कॉलेज खुल जाए। हे सरजू मैया, हमारे सिंचाई सुविधा में हरपुरा सिंचाई परियोजना जो रह गई है उसको बजट में प्रावधान में उसकी राशि मिल जाए। हे सरजू मैया, हमने कोई गलत काम अपने विधानसभा क्षेत्र में कार्यकर्ताओं के साथ में धोखा नहीं किया है, हमारे साथ भी कोई धोखा नहीं करे। हमने ईमानदारी से जनता की सेवा की है, जनता के लिए हमने मेहनत की है और जनता के लिए हम मेहनत भी कर रहे हैं, तो हमारे साथ भी कोई कुठाराघात ना करे। इसमें कोई कसम की बात नहीं है।
नहीं, लेकिन लेकिन
कोई आ जाए पास में और बोलने लगे कि मैं कसम खाता हूं, तो जिनकी आत्मा ऐसा नहीं है, उसने अपना स्टेटमेंट भी दिया, उसने अपना स्टेटमेंट भी बाद में दिया कि मैंने कोई क्रियाकलाप Harishankar Khatik ने नहीं कराई थी। अगर कोई अपनी मन से इच्छा के आधार पर अगर कोई चीज अपनी बोलने लगे तो उसमें कोई अतिशयोक्ति की बात नहीं है।
नहीं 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 नहीं, अच्छा, कोई अतिशयोक्ति की बात नहीं। मैं तो सिर्फ ये पूछ रहा हूं कि जब हम दूर से देख रहे थे तो हमको ऐसा लगा कि खटीक साहब को इतना भय हो गया कि उनको सरयू में ले जाकर बीच सरयू में खड़े करके अपने कार्यकर्ताओं और समर्थकों से कस्में खिलानी पड़ी। मतलब भय था, या तो आपने डैमेज कंट्रोल कर लिया वक्त रहते, या उसका डैमेज का डर था तो पहले ही आपने कस्मों से बांध लिया, क्योंकि अपने इलाके में इतने बहुत सारी चीज़ें चलती हैं कि कसम खा ली है सो अब हम हमारे पास से कहूँ नहीं चाहिए।
देखिए साहब, सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि कांग्रेस के पास क्या था। पूरे Madhya Pradesh में दो सौ तीस विधानसभा हैं। जतारा विधानसभा क्षेत्र एक ऐसी विधानसभा है कि एक भारतीय जनता पार्टी का एक छोटा सा कार्यकर्ता Harishankar Khatik नाम का, उस विधानसभा क्षेत्र में जो जब चुनाव में खड़ा हुआ था तो Madhya Pradesh की 230 विधानसभा में दो सौ उनतीस विधानसभाओं में कांग्रेस लड़ी थी, लेकिन जतारा विधानसभा क्षेत्र में कांग्रेस का प्रत्याशी नहीं था। तो अब कांग्रेस के जब प्रत्याशी नहीं था तो अब इससे आप अंदाज भी लगा सकते हैं कि क्या स्थिति हो सकती है।
नहीं, लेकिन इसके बारे में भी एक आरोप है, ये कहा जाता है कि आप इलेक्शन के पहले ही इस तरह के मैनेजमेंट में बड़े माहिर हैं। ये आपके लिए तारीफ भी हो सकती है, आप तालियां बजा सकते हैं इस बात पे। आपकी बहू के निर्विरोध निर्वाचित होने पर भी आरोप लगे, और जो बात आप कह रहे हैं इस पर भी कि आप चुनाव के पहले ही सारी चीजें मैनेज कर लेते हैं, और इस, इस बहाने आप पर परिवारवाद का आरोप भी लगा कि आप कांग्रेस को घेरते हैं, परिवारवाद का इससे अच्छा नमूना क्या होगा, आपस में सेटिंग कर लो, कौन बैठेगा सामने।
देखिए, दुनिया में आरोप किसी के ऊपर कोई भी लगा सकता है, लेकिन जब आरोप सिद्ध हो जाए, जब कोई चुनाव जीतता है तो विरोधी लोग तो आरोप लगाते ही है कि वो किस कारण से चुनाव जीते।
हम्म हम्म
ठीक है, वो ये भी देखना चाहिए कि Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी,
एक मिनट, एक मिनट, माइक में आपसे दोबारा माइक दीजिएगा एक और दूसरा।
हेलो,
जी जी कहें।
Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी लगातार इतनी योजनाएं बनाए हैं, उन योजनाओं के माध्यम से डायरेक्ट जनता को लाभ मिल रहा है। हमारी लाडली बहना योजना भी आप बीच में, आपके बीच में आई है।
हम्म
और कांग्रेस ने 60 साल तक राज किया, लेकिन कभी लेके नहीं आए कि हम अपनी माताओं बहनों का सशक्तिकरण करें, गरीब माताओं बहनों का सम्मान करें, विकास करें। उनको विकास की चिंता नहीं रही, सिर्फ कांग्रेस को सिर्फ अपनी चिंता रही कि उनका विकास कैसे होगा। आज हम आप बोल सकते हैं, बता सकते हैं कि वास्तव में हमारे Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी ने जो योजनाएं बनाई हैं, उन योजनाओं के माध्यम से हम डायरेक्ट जनता को लाभ दिला रहे हैं। दूसरा हम आपको बता दें कि हमारा संगठन है, लगातार मेहनत करता है, लगातार पूरे प्रदेश में संगठन की स्थिति बहुत अच्छी है। हमारे सम्मानीय विष्णुदत्त शर्मा जी जो हमारे प्रदेश अध्यक्ष हैं, उनके हितानंद जी भाई साहब संगठन महामंत्री हैं, उनके दिशा निर्देशों में पूरे Madhya Pradesh में संगठन भी मजबूती के साथ में आगे काम कर रहा है। तो हम तो यही बोल सकते हैं कि कार्यकर्ता, भारतीय जनता पार्टी एक कार्यकर्ता प्रधान पार्टी है और कांग्रेस पार्टी एक घर परिवार से चलने वाली पार्टी है, वहां पर जी हजूरी की जाती है। यहाँ जो मेहनत करने वाला कार्यकर्ता होता है उसको सम्मान दिया जाता है। इसलिए हम तो यही आपके बीच में बोल सकते हैं कि हमारे जतारा विधानसभा क्षेत्र में विकास हुआ है। इसी प्रकार से अगर Bundelkhand की हम आपसे बात करें तो Bundelkhand की सच्ची बात यह है कि हम Chhatarpur जिले के भी प्रभारी मंत्री रहे हैं, अनूपपुर जिले के भी प्रभारी मंत्री रहे हैं, अनूपपुर के साथ साथ पन्ना जिले के भी प्रभारी मंत्री रहे। अनूपपुर जिले में कलेक्ट्रेट का भवन नहीं था, लेकिन वहां हमने कलेक्ट्रेट का भवन बनवाया। Chhatarpur जिले की अगर बात करें तो यहाँ पर कुटनी डैम है, वो कभी नहीं बन पाया था, लेकिन हमने कुटनी डैम भी बनवाया। उसके साथ साथ महत्वपूर्ण चीज यह है कि धसा नदी यहाँ की, यहाँ की जो केन नदी है, उस साइड पन्ना जिला, इस साइड Chhatarpur जिला, बीच से कल कल निकली हमारी केन नदी, जिसका पानी यहाँ हमारे Chhatarpur जिले के किसानों को एक बूंद नहीं मिलता था। उसके लिए जो बरियारपुर दाई नहर थी उसका पानी बांदा उत्तर प्रदेश में चला जाता था।
जी।
लेकिन आज हम गर्व के साथ कह सकते हैं कि Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी ने और भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने बरियारपुर बाई नहर सैंक्शन कराई, उसके माध्यम से हमने लौड़ी, चंदला, सरवई, गौरीहार में पानी देने का काम किया। नौगांव की धरती पर इंजीनियरिंग कॉलेज नहीं था Chhatarpur जिले की धरती पर, हमने नौगांव इंजीनियरिंग कॉलेज आप लोगों के बीच में दिया। इसके बाद और महत्वपूर्ण चीज बता दें, हमारे टीकमगढ़ जिले में जतारा में पॉलिटेक्निक नहीं था, हमने जतारा में पॉलिटेक्निक खुलवाया।
टीकमगढ़ जिले में मेडिकल कॉलेज की मांग थी, वो चल रही है। हमें पूरा विश्वास है कि टीकमगढ़ जिले में भी मेडिकल कॉलेज खुलेगा। और हमने अपने कार्यकाल में Chhatarpur जिले में मेडिकल कॉलेज स्वीकृत कराया था, लेकिन किसी कारणवश जो हमारे कांग्रेस के मित्र हैं वो लगातार आपत्ति करते हैं, इस कारण से मेडिकल कॉलेज का काम रुक जाता है और हाईकोर्ट के शरण ले लेते हैं।
फिर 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 ऐसी,
लेकिन
चलिए ठीक है, आप आप जितना तेजी के साथ अपने काम गिना रहे हैं उतना तेजी के साथ हम सब चुनाव की तरफ भी जा रहे हैं। अब के बार के चुनाव में आप देख रहे होंगे, बीडी भैया से भी हमने सवाल पूछा, शर्मा जी से पूछा था, कांग्रेस पार्टी के आत्मविश्वास की क्या वजह आप देखते हैं? उनका यह कहना है कि अब की बार 26 में से 20 सीटें इसी Bundelkhand में वो आपसे लेंगे और वजह बताते हैं कि यहाँ पे आप लोग पहले भी मंत्री थे, तीन तीन चार चार, अठारह में सड़कों के स्थिति का वो कोट करते थे, आज कहते हैं सड़कें बना ली लेकिन पानी पलायन पर काम नहीं कर पाए, धर्म धर्मांतरण की आड़ लेते हैं।
देखिए, कांग्रेस पार्टी को हराने के लिए दो ही शख्स काफी हैं जो बहुत सीनियर लीडर हो गए हैं कांग्रेस में, जिनको एक को बंटाधार कहा जाता है और एक को, अब आप सब जानते हैं कि कैसे उनकी सरकार चली गई। कांग्रेस के विधायक और कांग्रेस के मंत्री जब बोलते थे कि हमारे क्षेत्र के लिए बजट में पैसा दीजिए, तो वो कहते थे चलो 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 चलो। तो जब वो कांग्रेस के विधायक और मंत्रियों के नहीं सुनते थे तो वो कांग्रेस से अलग होकर के वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए और पर्याप्त हमारे Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी ने उनकी विधानसभा क्षेत्र में बजट दिया और विकास के काम कराए और मजबूती के साथ हमारी सरकार चली। वो क्या कांग्रेस में Madhya Pradesh में सरकार चलाएंगे? Madhya Pradesh में क्या वो कांग्रेस के हमारे मित्र वो सरकार बनाएंगे? उनकी उम्र भी देखिए अब कितनी हो गई है, उनको अब रेस्ट करने का समय आ गया है। और Madhya Pradesh में उनके नेतृत्व में दो लोग हैं, उनके नेतृत्व में चुनाव होने वाला है कांग्रेस के नेतृत्व में। हम इतना पूरा विश्वास दिलाते हैं कि एक बंटाधार पूर्व मुख्यमंत्री, जिनका नाम बंटाधार कहा जाता था, जिनने पूरे Madhya Pradesh की सड़कों को पता ही नहीं था कि कहां गई सड़कें थी, कि गड्ढा थे, कि गड्ढम गड्ढ था, उनका Madhya Pradesh में पता ही नहीं था कि लाइट थी कि नहीं थी, वो माननीय दिग्विजय सिंह जी थे। उनका कार्यकाल पूरा बर्बादी का रहा और दस साल जब वो मुख्यमंत्री रहे तो Madhya Pradesh का विकास नहीं वो करा पाए।
ये ये पार्टी, आपकी पार्टी संगठनात्मक ढांचे में बड़ी मजबूत है, लेकिन कहा जा रहा है कि अब की बार ये कुछ फॉर्मूले अपनाएगी, ये यहाँ पर चेहरे बदलेगी। आप तो आपके बारे में साधु संत भी घोषणा कर चुके हैं कि ये चेहरे बदलें, आप क्या उम्मीद करते हैं, नए चेहरों को मौका मिलेगा Bundelkhand से तभी जीत मिलेगी?
देखिए, पार्टी सर्वे करा रही है और पार्टी का जो सर्वे होगा उस सर्वे के आधार पर जो गाइडलाइन तय होगी, पार्टी के शीर्ष नेतृत्व के माध्यम से जो गाइडलाइन तय होगी, उसके
हम्म नहीं, एक आप आप तो संगठन में भी आप आप क्या राय रखते हैं, चेहरे बदलने पड़ेंगे? साधु संतों को कहना पड़ रहा है आपको कि आप चेहरे बदलिए।
Madhya Pradesh में भारतीय जनता पार्टी जो सर्वे करा रही है, शीर्ष नेतृत्व के द्वारा जो सर्वे हो रहा है, उसमें जो जीतने ला, जीतने वाला प्रत्याशी होगा, भारतीय जनता पार्टी उसी को टिकट देगी। ठीक है, चाहे वो Harishankar Khatik हो चाहे अन्य कोई भी हो।
चलिए, तो Harishankar Khatik जी अभी क्या उम्मीद रखते हैं Bundelkhand में सीटों को लेकर, क्या आकलन है आपका?
हम आपको बता दें कि Bundelkhand नहीं, पूरा Madhya Pradesh की हम बात कर सकते हैं कि अब की बार और दो सौ पार जो हम लोगों ने नारा बनाया वो सफल होगा और दो सौ पार होंगी Madhya Pradesh की धरती पर सीटें।
नहीं, ये तो नारा हो गया पार्टी का। नहीं, पर पर Bundelkhand चैप्टर के बारे में बात करना, Bundelkhand में क्या?
भारतीय Bundelkhand में आपने छब्बीस सीटों की बात की है, वो कांग्रेस के लोग सौभाग्यशाली होंगे कि दो चार सीटें मिल जाएं, बल्कि पूरी भारतीय जनता पार्टी की सीटें जीतना है।
पर क्या जी
हम छतरपुर पिछले बार कमजोर थे, इस बार छतरपुर भी बम्फर जीतेंगे। टीकमगढ़ जिला पूरा शत प्रतिशत था हमारे पास, पांच में पांचों सीटें थी टीकमगढ़ निवाली की, हम पूरे में पूरे जीतेंगे।
जी
छतरपुर हमारा थोड़ा कमजोर था, दो सीटें आई थी, अब की बार हमारी छह में छह सीटें जीतेंगे हम छतरपुर की।
तो विकास होंगे, मुद्दे होंगे, जातिवाद होगा?
विकास के आधार पर हम चुनाव जीतेंगे। जो Madhya Pradesh में भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने विकास किया है उसे देखिए आप, जैसे आप ट्राइबल में जाइए तो पैसा एक्ट आया, आप देखिए जो जो वीर महापुरुष रहे जिन्होंने देश की आजादी दिलाने का काम किया, चाहे शंकर साय हो, चाहे रघुनाथ साय हो, चाहे तांत्या टोपे हो, चाहे ऐसे महापुरुष हैं जिन्होंने आजादी दिलाई है, वो भूल गए थे, लेकिन हम लोगों ने पूरे Madhya Pradesh में उनको दिया।
हम्म ठीक है,
यहाँ महा छह साल की भूमि है, हम सबको पता है कि टीकमगढ़ जिले में महा छह साल का हमारे विधानसभा क्षेत्र में जन्म हुआ, लेकिन उनकी कर्म भूमि छतरपुर रही है।
ठीक है, चलिए चलिए, आप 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 ये कह रहे हैं खटीक साहब, खटीक साहब आप कह रहे हैं कि मुद्दों के आधार पर आप जीतेंगे और संगठन सर्वे कराएगा।
हम
चलिए, उसी संगठन के सर्वे पर ही कांग्रेस पार्टी का ये एक अपना आकलन था, लेकिन आपको बहुत सारी शुभकामनाएं, भारतीय जनता पार्टी को शुभकामनाएं, और आपने खुलकर इतनी तेजी से अपना पक्ष रखा उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद जनसंवाद Bundelkhand में शामिल होने के लिए।
धन्यवाद,
तो IBC24 Bundelkhand संवाद में, जनसंवाद में आप खटीक साहब को सुन रहे थे।
धन्यवाद आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद।
इनका स्पष्ट मानना है कि यहाँ अब की बार एक दो ही सीटें अगर मिल जाएं कांग्रेस को तो बड़ी बात है। देखते हैं दावा किसका सच होता है। आप भी यहीं हैं, हम भी यहीं हैं। फिलहाल हम खटीक साहब का यहाँ मंच के ऊपर धन्यवाद देने के लिए स्मृति चिन्ह से आपका आभार प्रकट करना चाहेंगे। विजेंद्र पांडे मेरे सहयोगी, मैं उनसे कहूँगा कि खटीक साहब को यहाँ स्मृति चिन्ह प्रदान करें और आप सबसे मैं जोरदार तालियां चाहूँगा।